Hello everyone, welcome back to RR cooking channel. मैं हूँ आपके होस्ट रूपाली।
तो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे एकदम चटपटे से ये कुरकुरे, और ये कुरकुरे आप साल भर भी स्टोर करना चाहें तो बिल्कुल स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ अगर आपका मन करे चटपटा तीखा सा खाना तो क्यों बाहर से पॅकेट लाना, बिल्कुल घर ही बनाना। यानी कि आज बिल्कुल market Jaise Kurkure यहाँ बनने वाले हैं। तो यहाँ सिर्फ आप वीडियो पूरा एंड तक देखें और समझ लें हर एक स्टेप और बना लीजिए साल भर स्टोर होने वाले ये बढ़िया से कुरकुरे। तो सबसे पहले बात करते हैं मेज़रमेंट की। तो यहाँ मैंने एक बाउल ले लिया है, बस इसी के नाप से हम सारे मेज़रमेंट लेने वाले हैं। तो इसी बाउल के नाप से पहले डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पूरा एक कप लिया है जो कढ़ाई में मैंने डाल दिया है और गैस यहाँ स्टार्ट कर लिया है। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे चलाना है और साथ में आधा चम्मच इसमें नमक डाल दीजिए, एक चम्मच पापड़ खार, और वही बाउल में यूज़ कर रही हूँ, यानी उतना ही हमें चावल का आटा यूज़ करना है। और ये जो आटा है ये मैंने अच्छे से चावल धो के सुखा के पीस लिया है। अब पानी को उबाल आ चुका है। इस समय हमें आटा डालना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके डालें, एक साथ ना डालें क्योंकि इसमें गांठ या लम्स पड़ जाते हैं तो बाद में बहुत दिक्कत होती है। इसी के कारण बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे मैं चलाते हुए ये आटा गूंद लूँगी। तो आटा गूंदने का तरीका जैसे हम खिशी बनाते हैं बस उसी तरह से है। और कुछ ही मिनटों में यानी तीन मिनट के अंदर आप देख सकते हैं ये जो आटा है अच्छे से गूंद चुका है। अब यहाँ हमें इसे निकालना है एक बड़ी सी परात में, क्योंकि इसे हमें मसलते हुए अच्छे से बाइंडिंग इसे देना है। तो बस एक परात में मैंने निकाल लिया है और ये बहुत गर्म है, इसीलिए हम यहाँ मैशर यूज़ करेंगे या फिर प्लास्टिक का यूज़ करते हुए हम इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो मैंने यहाँ मैशर यूज़ किया है, अगर आप चाहें तो कोई बाउल या ग्लास भी यूज़ कर सकते हैं और इसे अच्छे से मसल सकते हैं। ये प्रोसेस अगर आप परफेक्ट कर ले तो बस आगे कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसानी से इसके अच्छे से कुरकुरे बन जाते हैं। तो यहाँ मैंने बाद में हाथों से भी मसला है। करीबन दस मिनट लगे हैं मुझे ये पूरा मसलते हुए इसका पूरा चिकना सा आटा गूंदने में। तो ये एकदम रेडी है चिकना सा आटा। अब इसके बनाने हैं हमें कुरकुरे, तो जिसके लिए मेरे पास मोल्ड है और जो मोल्ड की जाली है ये लगानी है ताकि जो कुरकुरे का शेप आए ये भी यूनिक आए। और ये अच्छे से पैक टाइट करते हुए ऑयल से ग्रीस कर लिया है अंदर से भी, और ये आटा मैंने इसमें डाल दिया है।
जितना मोल्ड भर सके उतना मोल्ड भर लीजिए। फिर इसे हम क्लोज़ कर लेंगे और क्लोज़ करते समय बिल्कुल ध्यान दें कि ये दोनों तरफ से अच्छे से क्लोज़ हुआ है या नहीं। फिर मैंने यहाँ प्लास्टिक बिछा दिया है। अब यहाँ ध्यान दें, जैसे कि हमें कुरकुरे बनाने हैं तो पहले ये जो पट्टी है ये पूरी सीधे सीधे लेके जानी है, पूरी सीधी वाली ये लाइन आ जाएगी। फिर इसे हम कट करेंगे, यानी कि इसके अब बनाएंगे कुरकुरे। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से इसके जो शेप है ये अच्छे से दिखाई दे रहे हैं, उस पर कुछ लाइनिंग है, यानी कि एकदम यूनिक सा ये डिज़ाइन इसको मिल चुका है। सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि यहाँ जो कंसिस्टेंसी है, यानी कि मेज़रमेंट अगर परफेक्ट लिया जाए तो ही कंसिस्टेंसी परफेक्ट मिलती है और इसी हिसाब से ये जो कुरकुरे हैं ये परफेक्ट हमें मिले हैं। तो ये परफेक्ट से कुरकुरे के लिए पहले तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये हमने बनाए हैं बहुत आसान तरीके से परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। बस इसी तरह से सारे कुरकुरे हम निकाल लेंगे और यहाँ सारे कुरकुरे बन चुके हैं। और दूसरी एक बात ये है फ्रेंड्स कि ये जो कुरकुरे मैं बना रही हूँ ये रात के समय बना रही हूँ, ये ओवरनाइट में घर में ही सुखाऊंगी, फिर सुबह होते ही इसे मैं एक थाली में डालकर धूप में सुखाऊंगी। तो यहाँ सुबह होते ही ये थाली में मैंने सुखाकर एकदम ड्राई कर लिए हैं, यानी एकदम सूखे से ये हो चुके हैं। अब इसे हम साल भर भी स्टोर करना चाहें तो बिल्कुल स्टोर कर सकेंगे और एनी टाइम इसे फ्राई कर सकेंगे। बस यह फ्राई करके भी आप देख सकते हैं मैंने ऑयल रख दिया है गैस पर। ऑयल गर्म होते ही कुरकुरे हम डाल देंगे और एकदम झट से ये कुरकुरे फूल जाते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं पापड़ खार डालने की वजह से ये जैसे फूला फूला सा कुरकुरा हमारा बन चुका है। तो जब भी आपका मन करे कुरकुरे खाने का तो क्यों बाहर से लाना, बिल्कुल घर ही इसी तरह से बनाना। <laughs> यानी कि बिल्कुल इसी तरह से कुरकुरे बनाएं और साल भर इसका स्वाद लें। बाहर के पैकेट से तो ये कई गुना बढ़िया है और बनाने में भी एकदम आसान है, साल भर इसे आप स्टोर कर सकेंगे। तो ये फ्राई हो चुके हैं कुरकुरे। अब इसे बनाते हैं कुछ चटपटा तीखा। तो यहाँ डाल दीजिए लाल मिर्च, डाल देंगे चाट मसाला, फिर डाल देंगे काला नमक या फिर आप सादा नमक भी यहाँ डाल सकते हैं। बस अच्छे से सारे मसाले मिक्स कर ले और बना लेंगे ये चटपटा सा तीखा सा हमारा कुरकुरा एकदम रेडी है खाने के लिए। तो फ्रेंड्स रेसिपी कैसी लगी? बिल्कुल अच्छी लगी है तो लाइक बनता है, जल्दी से जल्दी लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बाहर से तो ये बहुत क्रिस्पी नज़र आता है, लेकिन अंदर से ये क्रिस्पी है या नहीं तो ये आवाज़ सुनकर आप समझ सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी और क्रंची बन चुका है। और इसी तरह से बहुत सारी समर रेसिपीज़ मैंने चैनल पर अपलोड कर दी है फ्रेंड्स। ये समर रेसिपी नंबर 33 है, यानी कि 33 रेसिपीज़ आपको मिल जाएगी इसी तरह की एकदम परफेक्ट। तो मिलते हैं हमारे अगले रेसिपी वीडियो में जो कि इसी प्रकार से कुछ परफेक्ट होगा, कुछ अलग होगा और ज़रूर कुछ स्वादिष्ट होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
Please subscribe RR Cooking and place the bell icon for notification of new videos. Thank you.